Tejashwi Yadav की नई सरकार में यादवों की किस्मत तो चमकी है, लेकिन यादवों के साथ मुसलमान भी पीछे नहीं है। कई वर्षों बाद मुसलमानों को सरकार में इतनी बड़ी हिस्सेदारी मिली है। अगर हम यादवों के बाद बात करें तो मुसलमानों की हिस्सेदारी मंत्रिमंडल में सबसे ज्यादा है। अगर आठ यादव मंत्री हैं तो मुसलमानों की बात करें तो पांच मुसलमान मंत्री भी हैं। इसके अलावा छह दलित और महादलित मंत्री हैं। तो वहीं अगर हम भूमिहारों की बात करें तो दो भूमिहार मंत्री हैं और तीन राजपूत मंत्री हैं तथा एक जो मंत्री हैं वो ब्राह्मण जाति से आते हैं। और इसी सब चीज पर आज हम बातचीत करेंगे, आपको बताएंगे कि किस जाति का कौन सा मंत्री बना, किस जाति से कितने मंत्री बनाए गए और किस पार्टी ने किस जाति को ज्यादा अहमियत दी। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। यह वीडियो रैपिडो ऐप के द्वारा प्रायोजित है। क्या आप कॉलेज या ऑफिस अपनी बाइक से जाते हैं और एक्स्ट्रा पॉकेट मनी कमाना चाहते हैं तो अपने बाइक को रैपिडो ऐप के साथ लिंक कीजिए और कॉलेज या ऑफिस जाते वक्त राइड शेयर कीजिए। कॉलेज या ऑफिस के बाद भी आप सौ रुपया प्रति घंटा कमा सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए नीचे जो नंबर दिखाई दे रहा है उस पर मिस कॉल दीजिए या अपने एंड्रॉयड फोन में प्ले स्टोर को खोलिए, वहां पर रैपिडो कैप्टन नाम का ऐप होगा, उसे डाउनलोड कीजिए और उसके बाद से जो डॉक्यूमेंट्स मांगे जाएं उनको अपलोड कीजिए और राइड करना शुरू कीजिए। अब वापस आते हैं मंत्रिमंडल पर। सबसे पहले अगर हम यादवों की बात करें तो राष्ट्रीय जनता दल की तरफ से सबसे ज्यादा सात यादव मंत्री बनाए गए हैं। इन सात यादव मंत्रियों में Tejashwi Yadav मतलब कि उप मुख्यमंत्री की हैसियत से खुद भी शामिल हैं, तेज प्रताप यादव शामिल हैं, मढ़ौरा के विधायक जितेंद्र राय शामिल हैं। इसके अलावा अगर हम यादव मंत्रियों में बात करें तो सुरेंद्र यादव हुए जो कि राष्ट्रीय जनता दल से हैं, ललित यादव जो हैं वो राष्ट्रीय जनता दल से हैं, जो चंद्रशेखर हैं मधेपुरा से जो चुनाव जीत कर आए हैं वो राजद से हैं। वहीं अगर हम जदयू की बात करें तो विजेंद्र यादव जो हैं वो एकमात्र यादव मंत्री बनाए गए हैं और मंत्रिमंडल में इनकी हैसियत हो जाती है आठ, यानी कि Tejashwi Yadav को लेकर, तेज प्रताप यादव को लेकर और इन सारे विधायकों को लेकर अगर हम यादव मंत्रियों की बात करें तो उसकी संख्या मंत्रिमंडल में आठ हो जाती है, जो अन्य किसी भी जाति के मुकाबले सबसे ज्यादा है। अब इसके बाद अगर हम मुसलमानों की बात करें तो मुसलमानों की तरफ से पांच विधायकों को मंत्री बनाया गया है। मुसलमानों की तरफ से अगर हम बात करें तो जमा खान जो जदयू के कोटे से मंत्री बनाए गए हैं, एक बार फिर से उनको अल्पसंख्यक मंत्रालय का विभाग सौंप दिया गया है। इसके पहले वाली सरकार में भी वो अल्पसंख्यक कल्याण विभाग संभाल रहे थे और इस बार भी अल्पसंख्यक कल्याण विभाग संभाल रहे हैं। तो मतलब जदयू से एकमात्र मुसलमान जो मंत्री बनाए गए हैं वो है जमा खान। इसके अलावा कांग्रेस पार्टी से एक मुसलमान को मंत्री बनाया गया है। वहीं अगर हम राजद से बात करें तो राजद से सबसे ज्यादा मुसलमानों को मंत्री बनाया गया है और राष्ट्रीय जनता दल से तीन मुसलमानों को मंत्री पद दिया गया है और इस प्रकार से कुल मिलाकर मुसलमान मंत्रियों की संख्या पांच हो जाती है। वहीं इसके बाद अगर हम दलित और महादलित की बात करें तो दलित और महादलित में लगभग कुल मिलाकर छह मंत्री बनाए गए हैं। मतलब कि इनकी जो, इनको भी जो प्रतिनिधित्व मिला है वो अच्छा खासा प्रतिनिधित्व मिला है, पूरा सम्मान सरकार में मिला है। अगर हम पार्टी वाइज बात करें कि किस दल ने किसने कितने दलित महादलित को मंत्री बनाया है, तो सबसे पहले राजद ने दो लोगों को मंत्री बनाया है। इसके अलावा जदयू ने भी दो लोगों को मंत्री बनाया है। वहीं कांग्रेस पार्टी ने एक अपने विधायक को मंत्री बनाया है तथा इसके अलावा जीतन राम मांझी के बेटे संतोष सुमन मांझी भी हैं जो कि इस सरकार में मंत्री बनाए गए हैं। और इस प्रकार से दलित मंत्रियों की संख्या कुल मिलाकर छह हो जाती है। वहीं अब अगर हम एक और बात कर लें कि निषाद, तो जो जो मदन सहनी है वो निषाद समुदाय से एकमात्र मंत्री बनाए गए हैं। इसके अलावा अब अगर हम अगली जातियों पर आए तो ब्राह्मण से एकमात्र मंत्री बनाए गए हैं जो कि जदयू के कोटे से आते हैं। वहीं अगर हम भूमिहारों की बात करें तो भूमिहारों के कुल दो नेताओं को मंत्री पद दिया गया है, जिसमें से एक कार्तिक सिंह है या मास्टर कार्तिकेय हैं जो कि राष्ट्रीय जनता दल के कोटे से मंत्री बनाए गए हैं और वो राजद के एमएलसी हैं। तो दूसरे जो हैं वो जदयू के कोटे से मंत्री बनाए गए हैं जो कि भूमिहार विधायक हैं या भूमिहार नेता हैं। इसके अलावा अगर हम राजपूत जाति की बात करें तो कुल तीन राजपूत नेताओं को मंत्रिमंडल में जिम्मेदारी दी गई है, जिसमें से एक राष्ट्रीय जनता दल के हैं जगदानंद सिंह के बेटे सुधाकर सिंह, तो दूसरे राजपूत जो हैं वो लेसी सिंह हैं जो कि जदयू से हैं। तो वहीं अगर हम तीसरी तीसरे राजपूत नेता की बात करें तो वो सुमित सिंह हैं। सुमित सिंह वैसे विधायक तो निर्दलीय हैं, लेकिन अगर हम मंत्री पद में बात करें, मंत्रिमंडल में बात करें तो सुमित सिंह जदयू के कोटे से मंत्री बनाए गए हैं। तो आप कह सकते हैं कि जदयू के कोटे से दो राजपूत मंत्री, तो वहीं राजद के कोटे से एक राजपूत मंत्री, जदयू और राजद दोनों की तरफ से एक एक भूमिहार मंत्री तथा जदयू और राजद दोनों मिलाकर आठ यादव मंत्री और जदयू राजद दोनों मिलाकर कांग्रेस भी मिलाकर पांच मुसलमान मंत्री और इसी प्रकार से छह दलितों की सरकार में भागीदारी सुनिश्चित की गई है। कुल मिलाकर मंत्रिमंडल में जिस प्रकार से जातीय समीकरण का पूरा ख्याल रखा गया है, उसे लेकर कहा जा रहा है कि आगे आने वाले भविष्य में जाति समीकरण समीकरण को लेकर सब कुछ ठीक रह सकता है, क्योंकि हर चीज का ध्यान रखा गया है कि उसमें भूमिहार की भी भागीदारी हो, दलित की भी भागीदारी हो, राजपूत की भी भागीदारी हो। और मंत्रिमंडल में अलग अलग जातियों के विधायकों की संख्या इसलिए कम और ज्यादा है क्योंकि अलग अलग जाति के विधायकों की संख्या भी इन पार्टियों में कम और ज्यादा है। जैसे कि अगर यादव मंत्रियों की संख्या ज्यादा है तो जाहिर सी बात है कि यादव विधायकों की संख्या भी राष्ट्रीय जनता दल में ज्यादा है। तो आप इसे इस प्रकार से समझ सकते हैं। बाकी हमने आपको बताया कि किस जाति के कितने मंत्री बनाए गए हैं। सरकार में हर एक जाति की जो भागीदारी होती है वो कैसे सुनिश्चित की गई है। बाकी आपका क्या विचार है उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। वीडियो शेयर कीजिएगा, Facebook पेज को लाइक कीजिएगा, YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हैं पीयूष और मैं मोहित कुमार सिंह।